हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे इस वीडियो में हम VEDANTA के ऊपर। सो, VEDANTA के लिए दोस्तों कल एक बहुत इंपॉर्टेंट डे है। VEDANTA के शेयर होल्डर्स के लिए कल एक बहुत इंपॉर्टेंट डे होने वाला है क्योंकि कल डिविडेंड की एक्स डेट होने वाली है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि एक्स डेट पे क्या-क्या होने वाला है, कल क्या-क्या आपको एडजस्टमेंट्स देखने को मिलेंगे, रिकॉर्ड डेट कब की है और सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो निकल के आता है कि डिविडेंड का पेमेंट कब तक हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब आप लोग कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, VEDANTA की अगर बात करें शुरुआत में तो सब, सबसे पहले तो यही कहना पड़ेगा कि डेफिनेटली एक बहुत ही बढ़िया तेज़ी के अंदर कारोबार स्टॉक लगातार कर रहा है। आज भी अगर आप देखेंगे 299.70 पे ट्रेड कर रहा है एंड एक समय पे तीन सौ रुपये की भी पार काफ़ी समय के बाद दोस्तों ट्रेड करना चालू कर दिया था। एंड अनडाउटेडली एक बात तो साफ है कि VEDANTA के अंदर जो तेज़ी हमको देखने को मिली है हाल फिलहाल के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। बिकॉज ये बात ध्यान रखनी होगी कि लास्ट एक महीने में साढ़े छः परसेंट के रिटर्न डिलीवर करें और लास्ट छः महीने में करीबन point seven five percent. But ये बात ध्यान रखिएगा कि ये जो कंसोलिडेशन का फेज था, ये दोस्तों जो कंसोलिडेशन का फेज टूटा है, अनडाउटेडली क्लियर कट ब्रेकआउट आ चुका है और इसमें तेज़ी जो है वो आपको लगातार अभी देखने को मिल रही है। बट एक बात ज़रूर है कि आज ज़रूर आपको 300 के आसपास ही ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन कल दोस्तों फिर से ये तीन सौ रुपये के नीचे ट्रेड करना चालू कर देगा। अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये बात ध्यान रखिएगा, कल दोस्तों डिविडेंड का एडजस्टमेंट होने वाला है। ये बात ध्यान रखिए, कंपनी ने जिस तरह के लगातार डिविडेंड्स बांटे हैं, आज शेयर साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये के नज़दीक हंड्रेड परसेंट होता, बट स्टिल क्यों नहीं है, उसके पीछे का कारण है बिकॉज कंपनी ने in the form of dividend आपको वो पे किया है। इसलिए अगर आप यहाँ पे नोटिस करेंगे तो तेज़ी हो ना हो, लेकिन ये बात ज़रूर है कि इन्वेस्टर्स ने पैसा ज़रूर कमाया है। जिन्होंने होल्ड भी करके रखा था उन्होंने काफ़ी बेहतर पैसा कमाया है बिना शेयर को बेचे, क्योंकि आपके in the form of dividend जो है वो पैसा बनता गया है। अब सबसे पहले तो बात करते हैं दोस्तों डिविडेंड के बारे में, उसके इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट्स के बारे में, क्या-क्या कल होने वाला है। सो फ्रेंड्स, कल दोस्तों VEDANTA का डिविडेंड का एक्स डेट है। एक्स डेट के दिन ही रिकॉर्ड डेट भी है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, दोनों तारीख कल ही है, डिविडेंड की भी और एक्स डेट की भी। कल दोस्तों डिविडेंड मतलब VEDANTA ex date ex dividend trade करेगा, बट इंपॉर्टेंट बात यही है कि साढ़े अट्ठारह रुपये का दोस्तों कल आपको एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। कितने का? एटीन एंड हाफ रुपीज़ का एडजस्टमेंट देखने को मिलेगा। एडजस्टमेंट का मतलब क्या होता है, जिन लोगों ने फर्स्ट टाइम VEDANTA के शेयर लिए, तो ये बात ध्यान रखिए फ्रेंड्स, जब भी कंपनी थोड़ा सा ज़्यादा डिविडेंड पे करती है तो उसके बाद एक एडजस्टमेंट देखने को मिलता है स्टॉक की प्राइस पे। फॉर एग्जांपल अभी दोस्तों जब शेयर तीन सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ये बात ध्यान रखिए, तीन सौ रुपये के आसपास अगर ट्रेड कर रहा है आज, तो जो भी क्लोजिंग प्राइस होगी, फॉर एग्जाम्पल तीन सौ ले लेते हैं हम क्लोजिंग प्राइस, तो कल दोस्तों शेयर साढ़े अट्ठारह रुपये नीचे खुलेगा। अब साढ़े अट्ठारह रुपये नीचे बेसिकली आप मान के चलिए स्टॉक की प्राइस हो जाएगी, यानी स्टॉक जो है वो ऑलमोस्ट आपको कल ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा at two ninety one point five, right. So two eighty one point five पे स्टॉक कल ट्रेड करेगा। एंड दोस्तों इसका मेजरली आपको एडजस्टमेंट हम कह सकते हैं देखने को मिल जाता है। इसका मतलब क्या होता है कि देखिए, जब भी, जैसे मैं आपको बताया कि कंपनी ज़्यादा डिविडेंड ट्रेड जब देती है तो उसके बाद जब ट्रेडिंग होती है उसके एक्स डिविडेंड पे, तो दोस्तों स्टॉक पे आपको एक एडजस्टमेंट देखने को मिलता है। अदरवाइज स्टॉक पे अगर इसी प्रकार से कंपनी डिविडेंड देती गई और कोई भी एडजस्टमेंट देखने को नहीं मिलेगा तो ये गलत होता है। तो इसलिए स्टॉक पे उसका एडजस्टमेंट देखने को मिलता है। हो सकता है कि 281.5 से ज़्यादा ऊपर खुले, लेकिन उसी से तेज़ी गिनिएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने क्या बोला कि अगर 281.5 है और यहाँ से मान लीजिए कल दो परसेंट भी ऊपर खुलता है तो 281.5 से ही वो दो परसेंट गिना जाएगा। ऐसा नहीं कि आज तीन सौ रुपये की क्लोजिंग है तो वहाँ से गिना जाएगा। तो ये बात ध्यान रखिएगा, कल जो एडजस्टमेंट होगा, अगर गिरावट दिखती है तो उसमें कोई चौंकाने वाली बात नहीं है। वो क्यों हुआ है? जस्ट बिकॉज डिविडेंड का वो एडजस्टमेंट था जो आपको स्टॉक पे देखने को मिल गया। तो ये बात तो साफ साफ इंपॉर्टेंट है। अब किन किन को मिलेगा डिविडेंड? अगर दोस्तों आप आज, जी हाँ, आज भी अगर आप स्टॉक को बाय करेंगे तब भी आपको डिविडेंड मिलेगा। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि मैं कल बाय करता हूं तो क्या मुझे डिविडेंड मिलेगा, तो डेफिनेटली दोस्तों कल आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। कल आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा, क्यों? बिकॉज कल एक्स डेट है और एक्स डेट पे दोस्तों बाय करने से डिविडेंड नहीं मिलता है। अगर आप आज बाय कर लेते हैं और कल तक होल्ड भी करते हैं, परसों तक भी होल्ड करते हैं, तब भी आपको डिविडेंड मिलेगा। अगर आपके पास पहले से शेयर है और अभी आपको कोई बेचने का इरादा नहीं है तो बिल्कुल आपको डिविडेंड मिलेगा। बस आपके पास स्टॉक होना चाहिए। जो लोग भी सोच रहे हैं कि मैं तीस तारीख को बाय कर लूँगा तो क्या मुझे डिविडेंड मिलने वाला है, तो जैसे मैंने कहा बिल्कुल भी आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। तारीख जो है उसी दिन एक्स डिविडेंड से, एक्स डेट से एक दिन पहले आपको स्टॉक को बाय करना रहता है एंड देन अगर आप, आपके पास शेयर रहता है तो फिर आपको डिविडेंड मिल जाता है, फिर आपका रजिस्ट्रार में नाम आ जाता है और देन आपको डिविडेंड जो है वो कंपनी ट्रांसफर करती है। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक और है कि डिविडेंड का पेमेंट कब तक आएगा। सी एक बात साफ है कि पेमेंट जो है वो पेमेंट अगले तीस दिनों के अंदर कंपनी कर देती है, तो अगले थर्टी डेज के अंदर आपको जो डिविडेंड है उसका पेमेंट मिल जाएगा, कोई चिंता करने वाली बात नहीं है। कंपनी की एजीएम भी होगी तो उसमें भी शायद तक कंपनी उसके बाद डिविडेंड दे, तो ये बात इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब कंपनी की एजीएम होती है तो वो भी मैटर करती है। बट क्योंकि देखिए कंपनी का फर्स्ट डिविडेंड है फाइनेंशियल ईयर का, तो होपफुली थर्टी डेज के अंदर आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा, आपके सीधे सीधे वो बैंक अकाउंट में आएगा, ये बात ध्यान रखिएगा, बैंक अकाउंट में आपको जो डिविडेंड है आपका मिल जाएगा। और कंपनी ने पिछले साल भी अपने आप में बहुत ही बेहतर डिविडेंड्स बांटे थे। अब मैंने आपको बताया कि कंपनी डिविडेंड्स क्यों बांट रही है, अगर आप लगातार मेरे वीडियोस देख रहे हैं VEDANTA के ऊपर, तो कंपनी का डिविडेंड बांटने का मकसद एक ही है, जो उनको अभी आ, कह सकते हैं अपनी लाइबिलिटीज़ को चुकाना है, यानी अपने कर्जे को कम करना है, बॉन्ड्स का रीपेमेंट करना है, उसके लिए कंपनी लगातार डिविडेंड्स कंपनी बांट रही है। एंड डेफिनेटली इससे कंपनी एक हद तक अपने लाइबिलिटीज़ को, अपने बॉन्ड्स रीपेमेंट के ऊपर काम कर रही है। बट अगेन बहुत बड़ा अमाउंट है तो थोड़ा बहुत कंपनी अगेन जैसे मैंने कहा कंपनी डेट से रेज भी करने की पूरी पूरी कोशिश करेगी। काफ़ी बैंक से भी कंपनी की बातचीत चल रही है जिनसे कंपनी डेट रेज कर सकती है। सो देखते हैं होता क्या है, बट स्टिल हाँ कल इंपॉर्टेंट इवेंट है VEDANTA के लिए एंड स्टॉक हाल फिलहाल में बढ़िया किया है, तो ये बात साफ साफ दिखती भी है कि तेज़ी बन रही है VEDANTA के अंदर, एक अच्छी खासी तेज़ी बन रही है। अब देखते हैं कि फिर कब कितने समय के बाद VEDANTA जो है वो तीन सौ रुपये के आसपास ट्रेड करना चालू करता है, क्योंकि ये बात तो इंपॉर्टेंट ही है कि स्टॉक का आपको कल एडजस्टमेंट देखने को मिल जाएगा और वापस से तीन सौ रुपये का जो आज अभी आपको लेवल देखने को मिल रहा है वो फिर से उससे नीचे ट्रेड करना चालू कर देगा। तो देखते होता क्या है। इस वीडियो में तो इतना ही था, होपफुली वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.